हेलो एवरीवन, कैसे हैं सब लोग? उम्मीद है कि सारे बेहद शानदार होंगे। सो आज के इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे CA Foundation January 2025 बैच के लिए पेपर नंबर 4 बिजनेस इकोनॉमिक्स के बारे में। जनाब ये रहा आपका syllabus, paper number 4 business economics का वन the easiest syllabus अगर आप बात करते हो out of your 4 syllabus. Paper number 1 हमने ऑलरेडी डिस्कस करा और साथ के साथ सिलेबस तो बताया, साथ में ये भी बताया कि बेसिक रिक्वायरमेंट्स क्या हैं अगर कोई बच्चा सीए फाउंडेशन लेवल पर 95 प्लस मार्क्स स्कोर करना चाहता है। Then after हमने आपसे बात करी पेपर नंबर 2 बिजनेस लॉ की और आपको ये भी बताया कि paper number 2 even though paper number 3 भी टेलीग्राम पर अपलोडेड है, आपका डेट शीट देख रहे हो आप, फील ले पा रहे हो, है ना। Paper number 2 paper number 3 Telegram पर ऑलरेडी अपलोडेड है, उसको डाउनलोड जरूर करें और साथ के साथ एक बार क्रॉस चेक करें कि आपकी प्रिपरेशन का लेवल कहां तक पहुंचा है। फील ले पा रहे हो, ये देखिए जरा, है ना। बिजनेस लॉ का पेपर 13,500 बच्चे ऑलरेडी डाउनलोड कर चुके हैं। अब जो बच्चा टेलीग्राम पर नहीं है सिंपली सर्च करेगा CTC classes, CA foundation community का सबसे बड़ा टेलीग्राम चैनल है, फ्रीली ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है जी, तो आज ये बात करते हैं। पेपर नंबर 1 डिस्कस हुआ, पेपर नंबर 2 डिस्कस हुआ, पेपर नंबर 3 भी डिस्कस हुआ और आज बारी है आपके पेपर नंबर 4 बिजनेस इकोनॉमिक्स की। According to ICAI paper already scheduled है एटीन्थ ऑफ जनवरी को। आपको यदि ये बताया गया है कि वही ट्वेल्थ और इलेवेंथ वाला ही तो है बेटा, तो जरा ठहर जाओ। इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में आप सब्जेक्टिव पेपर लिखते थे, यहां ऐसा नहीं होने वाला। एमसीक्यू बेस्ड पेपर है, 0.25 की नेगेटिव मार्किंग है। सर क्या मैं आपको डरा रहा हूं? नहीं, बता रहा हूं कि ये बहुत आसान होगा अगर आप कीवर्ड्स पकड़ना सीख जाएं, अगर आप एमसीक्यू की सही डायरेक्शन और सही टीचर की गाइडेंस में प्रैक्टिस करें। अगर आप मेरी बात करते हैं तो CTC Classes पे एक एक चैप्टर जो आपका सिलेबस दिख रहा है ना, मैं किसी एक चैप्टर की नहीं बात कर रहा, सारे वो पब्लिक फाइनेंस हो, मनी मार्केट हो, इंटरनेशनल ट्रेड हो, नेशनल इनकम हो, इंडियन इकोनॉमी हो या बिजनेस साइकिल हो, ऐसे भी बहुत सारे चैप्टर जो आपके इलेवन ट्वेल्थ में अवेलेबल ही नहीं थे, उनके भी दो दो सौ plus MCQs, even demand supply 375 plus MCQs आपके स्पेसिफिक अटेम्प्ट को टारगेट करते हुए ऑलरेडी डिजाइन करता हूं बैचेस में। तो अब आपको समझना है जी, है ना। जब हम बात करेंगे पेपर नंबर 4 बिजनेस इकोनॉमिक्स के बाद, चेक करते हैं कि वेटेज आईसीएआई के अकॉर्डिंग क्या है, कितना मार्क्स का कौन सा चैप्टर है, सो that आप ये समझ पाओ आपको जो टाइम डिवोट करना है वो कहां करना है। एक बात। दूसरा, सर कितना टाइम लगेगा पूरे सिलेबस को कवर करने में? अगर हम बिजनेस इकोनॉमिक्स की बात करते हैं, टोटल 10 चैप्टर हैं, कुछ ही चैप्टर में थोड़ा सा पोर्शन एक्सटेंड करता है, बाकी चैप्टर एग्जांपल बताता हूं। जैसे chapter number 1 introduction to business economics, within 2 to 3 lectures done. Business cycle again within 2 to 3 lectures done. Money market 3 to 4 lecture done. Public finance 2 to 3 lecture done. Indian economy 3 to 4 lecture done. ये वो चैप्टर्स हैं। इवन तो इंटरनेशनल ट्रेड 3 से 4 लेक्चर डन, मतलब साफ है 3 से 4 लेक्चर में इसका कोर्स खत्म हो रहा है, फिर आप एमसीक्यू की प्रैक्टिस कर रहे हैं। शॉर्ट एंड सिंपल अगर वर्ड बोलूं तो 60 दिन मोर देन सफिशिएंट है इस सिलेबस को डन करने के लिए अलॉन्ग विद एमसीक्यू प्रैक्टिस, और एक एक नहीं लगभग एक हज़ार एमसीक्यूज और कुछ नए एमसीक्यूज भी ऑब्वियसली जैन 25 के लिए हम डिजाइन कर रहे होंगे। आइए जरा देखते हैं कि वेटेज क्या है अकॉर्डिंग टू आईसीएआई। ध्यान दीजिए, पहला जो चैप्टर ये सारा वेटेज आउट ऑफ 100 मार्क्स होगा। 5 मार्क्स के लिए पहला चैप्टर, बहुत ही प्यारा चैप्टर, चैप्टर में कुछ है ही नहीं। आप देखो basic problem of an economy क्या है ना, what to produce, how to produce, for whom to produce पर बात करी जाती है। रोल ऑफ प्राइस मैकेनिज्म क्या है, इस पर बात करी जाती है। और ये तो आप वेल नोन है, theory of demand supply, consumer behaviour कैसे वर्कआउट करता है। दस नंबर का प्यारा सा चैप्टर है ना, एमसीक्यू बेस्ड है, यहाँ ध्यान रखिएगा। आगे जरा बढ़ जाते हैं, जब आप इंडिफरेंस कर्व वगैरह की बात करते हैं, थर्ड नंबर पे theory of production and cost, producer equilibrium क्या आता है, land like land labour capital entrepreneurship की डिटेलिंग करी जाएगी, उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करी जाएगी, रिलेशनशिप क्या है इन पर बात करी जाएगी, है ना। प्रोडक्शन कॉस्ट अगेन टेन मार्क्स का चैप्टर। थोड़ा और आगे बढ़ जाते हैं जी, जहां पर रिलेशनशिप पूछा जाएगा एसी एमसी वीसी में, है ना, एवरेज कॉस्ट, मार्जिनल कॉस्ट और टोटल फिक्स वेरिएबल कॉस्ट में रिलेशनशिप पे क्वेश्चन बनते हैं। Market on the most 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 demanding chapter, पंद्रह नंबर का वेटेज है भाई, क्या लोगे तुम इनसे। जब तुम बात करते हो मोनोपोली, परफेक्ट कंपटीशन, ओलिगोपोली, इन सब बारे में समझ पा रहे हो, तो ये आपको बड़े आराम से दे देगा कि किस तरीके से नंबर पाने अपने को। फिर बात आती है नेशनल इनकम की, अगेन फिफ्टीन मार्क्स का अराउंड अराउंड वेटेज। फिर बिजनेस साइकिल, बहुत ही खूबसूरत चैप्टर जहां पर आपको ये सिखाया जाता है कि बिजनेस एक्चुअल में वर्क बिल्कुल लाइफ की तरीके से करता है। कैसे कैसे करता है, ट्रफ, एक्सपेंशन, पीक, कॉन्ट्रैक्शन और वापस ये ग्राफ चलता रहता है। When there is no business cycle there is a trend, समझ पा रहे हो। यहाँ पे इकोनॉमिक इंडिकेटर की बात करी जाती, बहुत ही प्यारा चैप्टर है। Cause of behind business cycle, इस पर बात करेंगे। पब्लिक फाइनेंस टेन मार्क्स का चैप्टर, गवर्नमेंट का रोल कैसा है, वो टैक्सेस को, इनकम को कैसे जनरेट करती है और उस इनकम, उस टैक्स के फॉर्म में जो इनकम जनरेट करी गई है उसको एक्सपेंड कैसे करती है, हेल्थ पे कितना होगा, डिफेंस पे कितना होगा, वो डिसाइड कैसे करती है, इसको बोलते हैं पब्लिक फाइनेंस। दस नंबर का प्यारा सा चैप्टर। थोड़ा और आगे बढ़ जाते हैं, ध्यान देते चलेंगे जी, है ना। Then after money market, बहुत ही प्यारा चैप्टर जहां पर आप M one, M two, M three, M four की बात करते हैं, मॉनेटरी पॉलिसीज की बात करते हैं। आपने इसे पहले पढ़ा है, बहुत बढ़िया, नहीं पढ़ा तो एमसीक्यू को माइंड में रखते हुए पढ़ा कैसे जाएगा ये हम आपको बता रहे होंगे, चिंता करनी नहीं। आगे बढ़ जाइए, इंटरनेशनल ट्रेड की बात करते हैं, एक्सचेंज रेट वर्कआउट कैसे करता है, इंटरनेशनल कैपिटल पर चीजें वर्कआउट कैसे करती हैं। बहुत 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 इंटरेस्टिंग चैप्टर है, जब आप पढ़ेंगे तो आपको मजा उतना ही आ रहा होगा। सर कितना समय देना है? साठ दिन। देखो यार बहुत ही ध्यान से सुनो, आपको बिजनेस लॉ के सिलेबस के बारे में बताया ना हमने, वहां पे ये भी बताया कि क्या रीजन होते हैं कि बच्चे लॉ में फेल कर जाते हैं, क्योंकि उन्हें समझ सब आता है, मजा बहुत आता है, अरे क्या भाई साहब क्या फील है, लॉ पढ़ने का नेक्स्ट लेवल है। अच्छी बात है, फेल क्यों हो रहे हैं? राइटिंग प्रैक्टिस कमी है। इकोनॉमिक्स में फेल बहुत कम बच्चे होते हैं, लेकिन नंबर कम क्यों आते हैं? क्योंकि प्रैक्टिस जो एमसीक्यू की रिक्वायरमेंट है वो मिसिंग है कहीं ना कहीं, तो आप उस पर बहुत ज्यादा काम करेंगे। आगे बढ़ते हैं, इंडियन इकोनॉमी ये चैप्टर पाँच से दस नंबर का है, दस परसेंट यहाँ लिखा जरूर है बट पाँच से दस नंबर का थ्योरेटिकल बेस्ड चैप्टर है, है बहुत ही प्यारा चैप्टर है, बट अगेन मेरी रिकमेंडेशन होगी क्योंकि क्योंकि ये पूरा का पूरा syllabus paper number four business economics MCQ based है, सौ एमसीक्यू आते हैं, दो घंटे का समय दिया आता है, मतलब 120 मिनट का समय। मैं आप सबसे जानना चाहूंगा कि आप बिजनेस इकोनॉमिक्स इस सिलेबस में पेपर नंबर फोर को लेके अपना गोल क्या सेट कर रहे हैं। हाँ, मेरी रिकमेंडेशन है अगर आप CTC Classes से पढ़ रहे हैं या आप डिसाइड करें कि सर इनसे पढ़ना है, देखो यार पढ़ाने का एक तरीका होता है, पहले सिलेबस डिकोड किया जाए, जो हमने चारों पेपर का ऑलरेडी कर दिया, क्या ध्यान रखना है वो भी बता दिया। अब हमारी जिम्मेदारी होगी चारों पेपर को डिकोड करने के बाद एक प्रॉपर रोड मैप दिया जाए कि अगले सौ दिन हम एफर्ट कैसे लगाएंगे। आपको वो भी समझ आ गया कि सौ दिन एफर्ट कैसे लगाएंगे। फिर एक प्रॉपर स्ट्रैटेजी आपको दी जाए कि इस तरीके से अकाउंट्स, इस तरीके से लॉ, इकोनॉमिक्स, मैथमेटिक्स को अपन कंप्लीट कर रहे होंगे और आप उसके साथ साथ कंपीट करेंगे। खुद से खुद की लड़ाई है, समझ पा रहे हो। सो आप सबसे मैं गोल जानना चाहूंगा, आप स्पेसिफिकली इंडिविजुअली आपका individual goal paper number four business economics को लेके क्या है कि सर कितने मार्क्स हमको मिल जाएं तो मजा ही आ जाए। क्योंकि हाँ, ये बड़ी ओपनली बोल देता हूँ कि चार पेपर हैं तो चार पेपर में दो पेपर आपको ऐसे आइडेंटिफाई करने पड़ेंगे जिसको आप अपनी स्ट्रेंथ बनाओ। समझ पा रहे हो कि भाई साहब इसमें तो नंबर भयंकर लाएंगे। अब वो कोई सा भी हो सकता है, अगर आप मैथ बैकग्राउंड के हैं तो आपका मैथ हो सकता है, अगर आप कॉमर्स बैकग्राउंड के हैं और आपको न्यूमेरिकल्स पसंद आते हैं तो आपका अकाउंट्स हो सकता है, और आप दोनों ही बैकग्राउंड से कहीं से भी बिलोंग करते हैं बट आपको मजा आता है कंटेक्स्ट सीखने में, एनालिटिकल थॉट प्रोसेस बहुत स्ट्रांग है तो वो लॉ भी हो सकता है। और अगर एमसीक्यू टैकल करना जान चुके हैं तो बिजनेस इकोनॉमी भी हो सकता है। तो आपका कमेंट सेक्शन में स्वागत है, मुझे ज़रूर बताइए पेपर नंबर फोर को लेके आपका टारगेट क्या है। और हाँ, अब ये चारों कवर करने के बाद अब बारी होगी प्रॉपर रोड मैप की कि जनवरी 2025 अगर आप टारगेट कर रहे हैं तो करेंगे कैसे और हमारा कंट्रीब्यूशन में क्या रह रहा होगा। That's all from my side. Thank you so much for coming this video, watching this class till the end. मुलाकात होगी बहुत ही जल्द और जनवरी 2025 में जरा आग लगा देंगे, आग, टेंशन तो लेना ही नहीं है ना। चलिए ख्याल रखिए, thank you so much. और हाँ, ये वीडियो उनसे भी बताइए कि भाई साहब पढ़ लो, मौका है, अभी समय है, क्योंकि बाद में जैसा मैंने बताया था रिसेंटली आपको कि बाद में बहाने बनते हैं, गोल हमेशा शुरुआत में बनता है। ख्याल रखिए और तैयार हो जाइए इस खूबसूरत सफ़र के लिए।